नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि आप लोगों को विदित है कि कुछ वीडियो से मैं कुछ ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज चलाई है, जिसमें बेसिक से लेके और एडवांस astrology तक मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। और अगर आप उस क्लास को सभी को अटेंड करते हैं तो आप अच्छा ज्योतिष में काम कर सकेंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो अभी गोचर के बारे में बात चल रही थी। आज हम लोग देखेंगे कि गोचर में, गोचर के कुछ ऐसे नियम, पांच छह नियम हैं, वो कुछ ऐसे नियम हैं कि जिनके बेस पे आप ये बता सकते हैं कि कोई भी होने वाली घटना कब घटेगी, यानी नौकरी कब लगेगी या विवाह कब होगा, ये सब चीजें आप बता सकते हैं उस चीज से। उसको बोलते हैं भाव सिद्धि काल। भाव सिद्धि काल बोलते हैं उसको, यानी जिसके थ्रू आपको ये बताना कि किसी भी भाव से संबंधित कार्य, अगर आपका कार्य नौकरी से संबंधित है तो भाव कौन सा हुआ? भाव हुआ दसवां। तो दसवां से संबंधित कार्य की सिद्धि आपको चाहिए तो वो कब होगी, नौकरी आपको कब मिलेगी, तो उसके लिए क्या नियम आपने लगाने हैं, उसको हम भाव सिद्धि काल बोलते हैं। आपको प्रॉपर्टी खरीदनी है, आप प्रॉपर्टी कब खरीद पाएंगे? आपका विवाह होना है, आपका विवाह कब होगा? तो ये सब चीजें हम भाव सिद्धि काल से देखेंगे। जिस भाव से संबंधित प्रश्न होगा उस भाव से संबंधित चीजों को ही हम देखेंगे कि वो कब घटित होने वाली है। तो उसके लिए बहुत सिंपल फार्मूले हैं जो मैं आपको बताऊंगा। आपको बहुत ज्यादा सोचने की उसमें आवश्यकता नहीं है, ना ऐसी कोई ये चीज है कि इसको रटना है, बस थोड़ा समझ लीजिए। और अगर आप समझ गए तो भाव सिद्धि काल बिल्कुल समझ में आ जाएगा और आप किसी भी घटना की प्रेडिक्शन करने में समर्थ हो जाएंगे। पहला नियम क्या कहता है? पहला नियम कहता है लग्नेश जन्म पत्रिका में जिस राशि और अंश पर हो, लग्नेश जन्म पत्रिका में जिस राशि और अंश पर हो, उसके त्रिकोण में या समसप्तक में भावेश आए तो कार्य सिद्धि होती है। इस बात का क्या मतलब हुआ? इस बात का मतलब ये हुआ कि सपोज आप ये देखना चाहते हैं कुंडली में कि चौथे भाव से संबंधित प्रॉपर्टी मैं कब खरीदूंगा, तो चौथे भाव का जो स्वामी है वो भावेश हुआ, उसको हम बोलेंगे भावेश। जिस भाव का भी हम लोग प्रश्न विचार कर रहे हैं या जिस भाव से संबंधित हमारा कार्य है, उस भाव के स्वामी को हम लोग बोलते हैं भावेश। तो इसमें यह कहता है कि लग्नेश जन्म पत्रिका में जिस राशि में हो और जिस अंश पे हो, मान लो लग्नेश जन्म पत्रिका में चार नंबर राशि में है, लग्नेश जन्म पत्रिका में कर्क नंबर राशि में है, उसके त्रिकोण में, उसका त्रिकोण क्या हुआ? चार आठ बारह, तीन त्रिकोण होते हैं आपको मालूम है, एक पांच नौ, दो छह दस और चार आठ बारह और तीन सात ग्यारह, चार त्रिकोण होते हैं, आप ये टोटल जानते हैं। ये चारों त्रिकोण के बारे में मैंने आपको बताया। तो चार का जो त्रिकोण होता है वो चार आठ बारह होता है, तीन का त्रिकोण तीन सात ग्यारह होता है, दो का त्रिकोण दो छह दस होता है और एक का त्रिकोण एक पांच नौ होता है। तो इस तरीके से त्रिकोण है। तो कहने का मतलब यह है कि लग्नेश जन्म पत्रिका में जिस राशि में है, अगर लग्नेश जन्म पत्रिका में कर्क राशि में है तो उसके त्रिकोण में गोचर में जब भावेश, भावेश मीन्स चौथे भाव का स्वामी, क्योंकि हमें प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं, उसके त्रिकोण में आएगा, त्रिकोण में यानी चार आठ बारह नंबर राशि पे आएगा तो कार्य हमारा सिद्ध होगा, यानी हम प्रॉपर्टी को खरीद पाएंगे। बहुत सिंपल रूल है, आप ये समझ गए होंगे कि लग्नेश जन्म पत्रिका में जिस राशि में है उसके त्रिकोण में जब भी भावेश आए तो कार्य की सिद्धि होती है। और इसी का फिर विपरीत कर लीजिए, उल्टा कर लीजिए कि भावेश लगन पत्रिका में जिस राशि में है, सपोज आप देखना चाहते हैं कि विवाह कब होगा, तो विवाह भाव का स्वामी को आप चेक कीजिए। विवाह भाव का स्वामी लगन पत्रिका में जिस राशि में है, मान लो कि वो आपकी सिंह राशि में है, तो उसके त्रिकोण में, सिंह राशि का त्रिकोण क्या हुआ? मैंने आपको बताया कि तीन चार त्रिकोण होते हैं, एक पांच नौ, दो छह दस, तीन सात ग्यारह, चार आठ बारह। तो चूंकि इस पांच नंबर राशि में है भावेश, तो, तो उसका त्रिकोण हुआ एक पांच नौ, यानी लग्नेश गोचर में पहली, पांचवी या नवी राशि पर आए तो आपका काम बनेगा। मतलब आपने कुछ नहीं करना है, आपने करना क्या है कि देखना है कि विवाह भाव का फल कब मिलेगा। तो आपको विवाह भाव का स्वामी जो होगा, भावेश बोलते हैं उसको, जो विवाह का स्वामी होगा, उसको देखना है किस राशि में है, वहां पे उसको फिक्स कर देना है। अगर वो पांच नंबर राशि में है तो पांच नंबर राशि में उसको फिक्स कर दो। फिर गोचर में देखो कि जो लग्नेश है वो एक, पांच या नौ इन राशियों पे अगर होगा, त्रिकोण में होगा, तो आपका काम सिद्ध हो जाएगा। फिर गोचर में चेक कर लीजिए कि लग्नेश किस राशि पे है। अगर लग्नेश पहले नंबर राशि पे, पांचवें नंबर राशि पे या नौवें नंबर राशि पे है तो हम कहेंगे कि आपका काम सिद्ध होगा, यानी इस समय आके आपका विवाह हो जाएगा।
लग्नेश और भावेश गोचर में जब एक साथ हो तो कार्य की सिद्धि होती है। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट नियम है। यानी आपसे पूछा गया कि आपकी नौकरी कब लगेगी, या किसी ने आपसे पूछा कि हमारी नौकरी कब लगेगी, तो आप ये चेक कीजिए उस नौकरी के भाव का स्वामी कौन हुआ, दस, दसवां, तो दशमाधिपति उसका स्वामी हुआ, दशमेश बोलते हैं जिसको, दशमेश बोल लीजिए आप उसको, टेंथ लॉर्ड बोल लीजिए आप उसको, दशमाधिपति बोल लीजिए, तो वो दसवें भाव का स्वामी हुआ। तो जिस समय गोचर में, अब देखिए दोनों चीज गोचर में आएंगी। पहली वाली चीज में जो दो नियम थे उनमें तो हमने कहा था कि भावेश को फिक्स कर लो या लग्नेश को फिक्स कर लो और भावेश को घुमाओ, भावेश को फिक्स कर लो फिर लग्नेश को गोचर में घुमाओ, ये हमने उसमें किया था। लेकिन इस वाले फॉर्मूले में हमें लग्नेश और भावेश दोनों गोचर में देखने हैं। अगर वो दोनों गोचर में एक साथ आ गए तो समझो काम बन गया, आपका काम हो जाएगा। जिस भी भाव से संबंधित बात चल रही है, आप तो मोटा मोटा इतना समझ लीजिए कि लग्नेश जब भी किसी ग्रह के साथ गोचर में होगा, लग्नेश देखो, गोचर कुंडली देखो और लग्नेश देखो अपनी कुंडली का, और ग्रह देखो किस ग्रह के साथ बैठा है, वो ग्रह आपके जिस भाव का स्वामी है उस भाव का एक्टिव हो जाता है, वो भाव आपका, उस भाव के रिजल्ट आपको मिलने शुरू हो जाते हैं, बशर्ते अगर दशा हो, दशा हो तो आपको उस भाव के फल मिलते हैं, उस भाव की कामनाएं आपकी सिद्ध होनी स्टार्ट हो जाती हैं। सिंपल फॉर्मूला आपने ये लगाना है कि लग्नेश और भावेश जब गोचर में एक साथ हो, गोचर कुंडली में, तो उस कार्य की सिद्धि होती है। लग्नेश और भावेश गोचर में जब आमने सामने आ जाएं, मान लिया वो एक साथ नहीं है लेकिन एक दूसरे के आमने सामने एक दूसरे को देख रहे हैं सातवीं दृष्टि से, तो भी कार्य की सिद्धि होती। अगर लग्नेश और भावेश एक दूसरे को पूर्ण दृष्टि से देख रहे हैं तो कार्य की सिद्धि होती। तो गोचर कुंडली का बड़ा कमाल है। गोचर कुंडली में आप जरूर देखिए, जब भी देखें, हालांकि गोचर इतना प्रभाव नहीं डालता, मैं जैसे पढ़ा रहा हूं आपको, शुरू से गोचर पढ़ा रहा हूं आपको, सूत्र में गोचर के बता रहा हूं, तो मैं गोचर के बारे में यहाँ बात कर रहा हूं कि 20% कुंडली में प्रभाव गोचर का लेके चलना चाहिए आपको भी, गोचर का प्रभाव पड़ता है और यह दशा के रिजल्ट में कमी पेशी करता है, घटाता बढ़ा घटाता बढ़ाता है हल्का फुल्का, ऐसा नहीं खत्म कर देता है रिजल्ट को। रिजल्ट तो आपको मिलेंगे दशा में जो मिलते हैं, लेकिन उसमें थोड़ी कमी पेशी लेके आता है। तो गोचर का बड़ा महत्व है। तो आपको यह जरूर देखना है कि आपकी कुंडली का लग्नेश किस ग्रह के साथ बैठा है गोचर कुंडली में, आज की गोचर कुंडली में, और वो ग्रह आपकी डी वन चार्ट के किन भाव का स्वामी है। तो जीव भाव का भी स्वामी होगा, उस भाव के रिजल्ट आपको मिलने शुरू हो जाएंगे अगर दशा चल रही है।
अगर गोचर कुंडली में लग्नेश आपके जिस ग्रह के साथ बैठा है और वो ग्रह आपके चौथे और पांचवें भाव का स्वामी है, तो आपको चौथे और पांचवें भाव के रिजल्ट मिलेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नियम है, ये ध्यान रखना है। इसी प्रकार से लग्नेश और भावेश जब एक दूसरे से गोचर में आमने सामने आ जाएंगे तो भी आपको वो रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएंगे। तो ये थे कुछ नियम जो मैंने आपको बताए। इसके अलावा जो नेक्स्ट नियम है इसी विषय के ऊपर, भाव सिद्धि काल के ऊपर, मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा, उनको याद रखिएगा। तो ये दो क्लास मिला के जो नियम बन जाएंगे उससे आपका संपूर्ण भाव सिद्धि काल बन जाएगा। तो आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। समझ में नहीं आया हो तो कमेंट कीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा। और कोई दिक्कत हो तो आप बता सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।